जब भी किसी बड़े एम्पायर का डिक्लाइन होता है, डाउनफॉल होता है, तो काफ़ी सारे छोटे-छोटे राज्यों का उदय होता है। गुप्ता एम्पायर के डिक्लाइन के बाद भी यही हुआ। गुप्ता एम्पायर का डिक्लाइन 550 एडी के अराउंड हो चुका था। इसके बाद छोटे-छोटे जो राज्य थे उनका उदय इंडिया में होना स्टार्ट हुआ, खास करके नॉर्थ इंडिया में। तो इसी जो छोटे-छोटे राज्यों में से एक राज्य था पुष्यभूति ऑफ थानेसर या फिर वर्धन डायनेस्टी। वर्धन डायनेस्टी हरियाणा के आसपास, पंजाब के आसपास ये रूल करते थे और इनका कैपिटल थानेसर हुआ करता था। इसी के मेजर रूलर थे हर्षवर्धन। तो आज के इस वीडियो में आज हम लोग हर्षवर्धन को डिस्कस करेंगे। हर्षवर्धन का रूल 606 एडी से लेके 647 एडी तक चला और इनको इंडिया का the last great Hindu emperor भी कहा जाता है। हालांकि ये बात उतनी सच नहीं है, इनके बाद भी काफ़ी सारे ग्रेट हिंदू रूलर्स आए इंडिया में और स्टॉन्च हिंदू तो नहीं थे, इन्होंने काफ़ी और रिलीजन के लिए भी टॉलरेंट पॉलिसी अपनाई और बाद में ये भी कहा जाता है कि इनका झुकाव बुद्धिज्म की तरफ बढ़ गया। तो आज के इस वीडियो में हम लोग हर्षवर्धन का रूल, हर्षवर्धन का शासन डिस्कस करेंगे, इनका बैकग्राउंड समझेंगे और इनके रेन में, इनके रूल में जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं उसको भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं BackBenchers Guru. अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल SUBSCRIBE कर लो और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लो ऐसे ही Ancient History videos के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले समझते हैं decline of Gupta and rise of Pushyabhutis of Thanesar. तो इसके लिए आपको मैप समझना होगा। गुप्ता एम्पायर लास्ट टाइम में बहुत ही छोटे एरिया में सिमट गया था। 550 एडी तक आते आते गुप्ता एम्पायर काफ़ी सिकुड़ गया था और काफ़ी सारे छोटे-छोटे साम्राज्यों का, राज्यों का उदय हुआ। उसी में से एक थे पुष्यभूतिज। पुष्यभूतिज का रूल पंजाब, हरियाणा इस एरिया में था और इनका कैपिटल थानेश्वर, थानेसर या स्थानेश्वर भी बोलते हैं उसको। तो आप लोग थानेसर नाम से याद रखिए। तो पुष्यभूतिज की राजधानी थी थानेश्वर। फिर कन्नौज के आसपास के एरिया पे रूल करते थे मौखरी, मौखरी डायनेस्टी। बंगाल में थी गौड़ा, जो कि Shashanka इनके इंपॉर्टेंट रूलर थे। नर्मदा के इस पार साउथ में थे चालुक्य ऑफ बदामी, ठीक है। तो चालुक्य एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी जो नर्मदा के नीचे साउथ में रूल करती थी, उनका कैपिटल था बदामी। तो ये छोटे-छोटे एम्पायर इंडिया में उस टाइम पे रूल कर रहे थे। इसी में पुष्यभूतिज का राइज होता है। पुष्यभूतिज का राइज कैसे होता है? पुष्यभूति डायनेस्टी का पहले तो ये हुनाज को हराते हैं। हुनाज मैंने आपको बताया कि सेंट्रल एशिया से आए थे और काफ़ी ज़्यादा सीवियर ब्लो दिया था गुप्ता एम्पायर को। तो हुनाज सेंट्रल एशिया से आके गुप्ता एम्पायर के लिए एक डाउनफॉल का कारण बने। लेकिन हुनाज को किसने हराया था? पुष्यभूतिज ने। और पुष्यभूतिज ने हुना को हरा के अपना area of influence west side में, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में बढ़ा लिया। फिर इनके एक इंपॉर्टेंट रूलर थे प्रभाकर वर्धन। ओरिजिनली पुष्यभूतिस जो थे वो गुप्ता की हैं, सामंत थे। गुप्ता डायनेस्टी में एक सामंत हुआ करते थे पुष्यभूतिस। फिर धीरे धीरे इन्होंने अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना स्टार्ट किया। तो इनके एक इंपॉर्टेंट रूलर थे प्रभाकर वर्धन। ये फाउंडर नहीं थे, ये ध्यान रखिएगा। फाउंडर के बारे में हिस्टोरियंस में एक मत नहीं है, एक राय नहीं है। तो Prabhakar Vardhan around middle of six century AD, छठी शताब्दी के बीच में प्रभाकर वर्धन आते हैं। प्रभाकर वर्धन एक इंपॉर्टेंट रूलर है, ये पुष्यभूति डायनेस्टी में या फिर वर्धन डायनेस्टी भी इनको बोलते हैं। तो प्रभाकर वर्धन के तीन संतान थी। पहला इनके बड़े बेटे राज्यवर्धन थे, ठीक है, इनके बड़े बेटे का नाम राज्यवर्धन था, ये ध्यान रखिएगा, ये स्टोरी समझने जरूरी है हर्षवर्धन के रूल को समझने के लिए। इनके दूसरे बेटे थे हर्षवर्धन, इनकी एक बेटी थी राज्यश्री, ठीक है। तो इनकी जो बेटी थी राज्यश्री, इनकी शादी ये प्रभाकर वर्धन कराते हैं, जो मौखरी डायनेस्टी के रूलर थे ग्रहवर्मा से। ग्रहवर्मा से किसकी शादी कराते हैं? राज्यश्री की। और ये जो मौखरी डायनेस्टी है, इनके दुश्मन हुआ करते थे ये मालवा के रूलर। मौखरी डायनेस्टी के दुश्मन हुआ करते थे मालवा के रूलर, और उस समय मालवा के रूलर थे देवगुप्त, ठीक है। तो प्रभाकर वर्धन की बेटी मौखरी डायनेस्टी के रूलर से शादी करती है, लेकिन उस मौखरी डायनेस्टी का मालवा डायनेस्टी से दुश्मनी होता है, और इसी दुश्मनी के कारण जो मालवा के रूलर थे देवगुप्त, मालवा के रूलर थे देवगुप्त, वो जाके जो ग्रहवर्मा है जिस, जिससे राज्यश्री की शादी हुई थी उसको मार देते हैं। तो देवगुप्त ग्रहवर्मा को मार देते हैं और राज्यश्री को इम्प्रिजन कर लेते हैं, राज्यश्री को बंदी बना लेते हैं, ठीक है। तो अब सारा काम किसका है? राज्यवर्धन। राज्यवर्धन इसी का बदला लेने जाते हैं मालवा, और देवगुप्त को हरा देते हैं और देवगुप्त को मार देते हैं। तो राज्यवर्धन देवगुप्त को मार देते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि देवगुप्त का दोस्त भी थे शशांक, और शशांक आके आते हैं पिक्चर में। शशांक बंगाल और बिहार में गौड़ डायनेस्टी का रूल हुआ करता था बंगाल और बिहार के कुछ एरिया में। तो गौड़ डायनेस्टी के जो रूलर थे शशांक, वो आके राज्यवर्धन को धोखे से मार देते हैं, ठीक है। अब इसी में हर्षवर्धन को रूल संभालना पड़ता है। उस समय हर्षवर्धन मात्र 16 साल के हुआ करते थे। तो ये कहानी फिर से रिपीट कर दूं, राज्यश्री प्रभाकर वर्धन की बेटी थी, उसको बंदी बना लेते हैं कौन? देवगुप्त, जो कि मालवा के रूलर हुआ करते थे, क्योंकि राज्यश्री की शादी ग्रहवर्मन से हुई थी जो कि मौखरी डायनेस्टी से थे और कन्नौज के रूलर थे। तो ग्रहवर्मन को मार देते हैं देवगुप्त, फिर देवगुप्त को कौन मार देते हैं? राज्यवर्धन। फिर राज्यवर्धन को कौन मार देते हैं? शशांक ऑफ गौड़ा, ठीक है। फिर बदला लेने के लिए, अपनी बहन को छुड़ाने के लिए और शशांक को कन्नौज से भगाने के लिए हर्षवर्धन रूल संभालते हैं और हर्षवर्धन शशांक को कन्नौज से भगा देते हैं काफी दूर। तो आप इतना समझिए कि हर्षवर्धन शशांक को कन्नौज से भगा देते हैं और अपनी बहन राज्यश्री को बचा लेते हैं, ठीक है।
अब आते हैं कि ये जो वर्धन डायनेस्टी है या हर्षवर्धन का रूल है, इसके बारे में सोर्स क्या है। सोर्स मिलता है हमको हर्षचरित्र, जो कि हर्षवर्धन की बायोग्राफी है, जिसको लिखा था बाणभट्ट ने। बाणभट्ट कोर्ट पोएट हुआ करते थे, कोर्ट पोएट हुआ करते थे हर्षवर्धन के। तो बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई हर्षचरित उनके टाइम के जानकारी देती है। फिर ह्वेनसांग, ये स्पेलिंग भी सही है, ह्वेनसांग जो कि चाइनीज ट्रैवलर थे, 629 एडी में वो आते हैं, 15 साल तक इंडिया में रहते हैं ह्वेनसांग, ठीक है। उनके भी ट्रैवलॉग से, ट्रैवल अकाउंट से हम लोगों को उस टाइम के बारे में जानकारी मिलती है। फिर काफ़ी सारे एक्सकावेशन हुए हैं, इनका थानेसर कैपिटल था स्टार्टिंग में, फिर हर्षवर्धन के रूल में कन्नौज शिफ्ट हो गया, लेकिन थानेसर के पास से जो एक्सकावेशन हुए हैं उसमें भी काफ़ी सारे बिल्डिंग्स मिले हैं। अब आते हैं कि रूल ऑफ हर्षवर्धन, इसको डिटेल में समझते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इनका रूल 606 एडी से लेके 647 एडी तक चला था। He is called the last great Hindu emperor of India. हालांकि ये बात उतनी सही नहीं है, ये लास्ट ग्रेट हिंदू रूलर नहीं थे, इनके बाद भी काफ़ी सारे हिंदू रूलर्स आए इंडिया में, और ये स्टॉन्च हिंदू भी नहीं थे, ये काफ़ी टॉलरेंट पॉलिसी अपनाते थे दूसरे रिलीजन को लेके। ओरिजिनली एक शैव थे, शिव के भक्त थे, लेकिन बाद में इनका झुकाव बुद्धिज्म की तरफ बढ़ता चला गया, ठीक है। इनको हर्ष के नाम से भी जाना जाता है और सकल उत्तर पथनाथ यानी लॉर्ड ऑफ द नॉर्थ का टाइटल इनको दिया था, क्योंकि ये नर्मदा के ऊपर नॉर्थ इंडिया में रूल करते थे। तो ये बात आपको याद रखनी होगी। ये 16 साल की उम्र में रूल संभाला था इन्होंने, ग्रेट वॉरियर थे, महान योद्धा और कुशल एडमिनिस्ट्रेटर भी थे। अब आते हैं ये इनका रूल कहाँ कहाँ तक था। ये जो आप ग्रीन वाला रीजन देख रहे हो, ये इनका रूल यहाँ तक स्टैब्लिश था, ठीक है। इनका कैपिटल स्टार्टिंग में थानेश्वर था, फिर इनका कैपिटल कन्नौज कर लिया इन्होंने। तो इनका जो पावर सेंटर था वो कन्नौज था। कन्नौज क्यों था? क्योंकि कन्नौज ऊंचाई पे था, ऊंचाई पे था तो उसकी किलेबंदी, उसका फोर्टिफिकेशन करना आसान था। और दूसरा रीजन, मिडिल ऑफ द जो दोआब रीजन है उसके मिडिल में है, तो कन्नौज इसीलिए इनका कैपिटल था। और पाटलिपुत्रा डिक्लाइन पे चला गया। पाटलिपुत्रा इनके रूल में उतना इंपॉर्टेंट नहीं था जितना कन्नौज था। पाटलिपुत्रा से ट्रेड एंड कॉमर्स गायब हो रहा था, एग्रीकल्चर सोसाइटी बनती जा रही थी, इसीलिए पाटलिपुत्र डिक्लाइन होता चला गया। कन्नौज और प्रयाग इनके रूल में इंपॉर्टेंट होते चले गए। तो ये जो, ये जो अभी रेड से शेड कर रहा हूँ, ये Harsha का रूल था। और ईस्ट में जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वर्मन्स रूल करते थे असम में, वर्मन्स इनके दोस्त हुआ करते थे, कामरूप में वर्मन्स का रूल था, ये मैंने आपको बताया। गौड़ा इनके दुश्मन थे शशांक। फिर साउथ में मैंने आपको बताया नर्मदा के नीचे चालुक्य रूल करते थे, चालुक्याज ऑफ बदामी, ठीक है। और इनको जो विंध्यास की हिल ट्राइब थी उन्होंने भी इनको अपना रूलर माना था। तो ये नॉर्थ पार्ट में और वेस्ट में तो, नॉर्थ वेस्ट में तो पंजाब में इनका रूल था ही। तो ये काफ़ी बड़े एरिया में northern India में रूल करते थे। और इसीलिए इनको शिलादित्य का टाइटल मिला, जो कि ह्वेनसांग उसको मेंशन करते हैं। तो इन्होंने शिलादित्य का टाइटल लिया और इनका रूल पंजाब, कन्नौज, बंगाल, उड़ीसा, मिथिला यहाँ तक फैला हुआ था। इन्होंने अपना कैपिटल थानेसर से कन्नौज शिफ्ट कर लिया और मैंने जैसा कि आपको बताया कन्नौज इनके रूल में ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गया, पाटलिपुत्रा का डिक्लाइन हुआ। ठीक है, नर्मदा इनकी सदर्न बाउंड्री हुआ करती थी। ईस्ट में कामरूप जो थे उनके लॉर्डशिप को एक्सेप्ट किया था और इनके अच्छे रिलेशन थे उनके साथ। वेस्ट में वल्लभी ने भी इनको अपना रूलर मान रखा था और फॉरेस्ट ट्राइब भी इनको रेगुलर ट्रिब्यूट देते थे। तो आप ये समझ लो कि northern India का एक बड़ा हिस्सा कश्मीर को छोड़ के वहाँ पे ये रूल करते थे। तो ये था इनका ज्योग्राफिकल एरिया। अब आते हैं कि जो शशांक ऑफ गौड़ा थे, जैसा कि मैंने आपको बताया, पहले तो शशांक ऑफ गौड़ा ने इनके भाई, बड़े भाई जो थे राज्यवर्धन, उनकी धोखे से हत्या कर दी थी। उसके बाद हर्षवर्धन ने उनको भगा दिया था। लेकिन शशांक की मृत्यु हो जाती है 619 एडी में, 619 एडी में। इसके बारे में भी हिस्टोरियंस में एक राय नहीं है। हम लोग मान लेते हैं कि 619 एडी में शशांक की मृत्यु के बाद आर एस शर्मा अपनी किताब में लिखते हैं कि उनका जो इन्फ्लुएंस है वो ईस्ट की तरफ भी बढ़ गया। तो शशांक जो कि बंगाल और बिहार के आसपास रूल करते थे, वो एक शैव भक्त थे, शैवाइट किंग थे, जिन्होंने गुस्से में आके बोधि ट्री को काट दिया था। जो बोधि ट्री बोध गया में थी उसको शशांक ऑफ गौड़ा ने काट दिया था। तो Shashanka of Gauda is very important. अब आते हैं चाइनीज ट्रैवलर ह्वेनसांग के बारे में। ह्वेनसांग 629 से 644 एडी तक इंडिया में रहते, करीब 15 साल तक, और प्रिंस ऑफ ट्रैवलर्स भी कहे जाते हैं, इनको प्रिंस ऑफ ट्रैवलर्स भी कहा जाता है। इनकी किताब है सी यू की, और इसी से हम लोगों को हर्षवर्धन के रूल के बारे में, उस समय की सोसाइटी, एडमिनिस्ट्रेशन, इन सब चीज़ों के बारे में पता चलता है। ह्वेनसांग आए थे, उनकी दोस्ती बढ़ती जाती है और ये भी बोला जाता है कि इन्हीं के इन्फ्लुएंस में आके, ह्वेनसांग के इन्फ्लुएंस में आके हर्षवर्धन का झुकाव बुद्धिज्म की तरफ बढ़ गया था। ठीक है, और ह्वेनसांग अपने ट्रैवलॉग में, अपने ट्रैवल अकाउंट में कन्नौज की प्रॉस्पेरिटी की, कन्नौज की ब्यूटी की काफ़ी बड़ाई करते दिखेंगे। फिर 643 एडी में एक इंपॉर्टेंट ग्रैंड असेंबली होती है कन्नौज में, जिसमें बहुत सारे प्रीस्ट, बहुत सारे जो फ्यूडेटरीज थे, छोटे-छोटे रूलर्स थे, वो भी उनकी असेंबली हुई थी और इसमें सारे धर्म के लोग आए थे। और इसी में ह्यून सांग स्पीच देते हैं, महायान बुद्धिज्म के बारे में बताते हैं। तो ये भी कहानी है कि उसमें इनको मारने की साजिश की गई, उसको जला दिया गया। हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद ये भी बोला जाता है कि जब जल, जल गया वो, उसके बाद हर्षवर्धन ने 500 ब्राह्मणों को बैनिश कर दिया था अपने किंगडम से। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है कि 643 एडी में एक ग्रैंड असेंबली कन्नौज में हुई थी। प्रयाग में भी असेंबलीज होती थी, महामोक्ष परिषद हुआ करती थी। 5 साल में लगने वाला एक फेस्टिवल प्रयाग में होता था। तो ये बात हर्षवर्धन के टाइम की आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं कि हर्षवर्धन आर्ट एंड लर्निंग के ग्रेट पैटर्न थे और खुद भी एक ग्रेट पोएट थे, ऐसा बताया जाता है। उनका लिखा हुआ 3 किताब बहुत फेमस है हर्षवर्धन के द्वारा, प्रियदर्शिका, रत्नावली, ये दो रोमांटिक कॉमेडी है, और नागनंद। ठीक है, तो प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागनंद, इन तीनों को हर्षवर्धन ने लिखा है। एग्जाम्स में पूछता है, याद रखिएगा। ठीक है, और उनके कोर्ट पोएट जो थे बाणभट्ट, बाणभट्ट जैसा कि मैंने आपको बताया, बाणभट्ट की लिखी गई हर्षचरित जो कि बायोग्राफी है Harsha की, वो और बाणभट्ट ने एक और किताब लिखी थी, हालांकि वो उसको कंप्लीट नहीं कर पाए कादम्बरी, फिर उनके बेटे ने उसको कंप्लीट की। तो कादम्बरी और हर्षचरित ये बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई, इनके रेन में इंपॉर्टेंट है। इनके बारे में, हर्षवर्धन के बारे में ये भी बोला जाता है कि ये इन्होंने दो टेक्स्ट कंपोज किया था, मधुबन इंस्क्रिप्शन का और बांसकेरा इंस्क्रिप्शन का, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, इन्होंने डिप्लोमेटिक रिलेशंस स्टैब्लिश की थी चाइनीज कंटेम्प्रेरी ती शांग के साथ, और ती शांग ने तीन एम्बेसी भेजी थी हर्षवर्धन के कोर्ट में, तो इनके चाइनीज कंटेम्प्रेरी के साथ अच्छे रिलेशन थे। फिर आते हैं कि हर्षवर्धन नॉर्थ इंडिया में तो अपना रूल स्टैब्लिश कर लिया था हर्षवर्धन ने, लेकिन हर्षवर्धन जब साउथ जाते हैं नर्मदा के तट पे, नर्मदा के बैंक्स पे उनकी पुलकेशिन टू के साथ लड़ाई होती है, जो कि पुलकेशिन टू मैंने आपको बताया चालुक्य किंग हुआ करते थे। यह मैप में देखो, ये चालुक्य डायनेस्टी है, यहाँ पे कहीं नर्मदा नदी है, ठीक है, नर्मदा नदी के तट पे इनकी लड़ाई होती है और ये हार जाते हैं। हर्षवर्धन को हरा दिया था चालुक्य किंग पुलकेशिन टू ने। तो ये भी हिस्ट्री के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हु डिफीटेड हर्षवर्धन, तो Pulakeshin two Chalukyan king of Badami defeated Harshavardhana on the banks of Narmada. यह कहाँ मेंशन्ड है? एहोल इंस्क्रिप्शन जो कि कर्नाटका में है, वहाँ पे ये मेंशन्ड है, ठीक है। Harsha का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था अब समझते हैं। Harsha का एडमिनिस्ट्रेशन गुप्ता के एडमिनिस्ट्रेशन के जैसा ही था, लगभग लगभग गुप्ता के एडमिनिस्ट्रेशन के जैसा ही था, लेकिन इनका एडमिनिस्ट्रेशन और भी ज़्यादा फ्यूडल और भी ज़्यादा डिसेंट्रलाइज था। मैंने आपको गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन वाले वीडियो में बताया है, अगर नहीं देखा है तो आई बटन में है, क्लिक करके देखिए कि गुप्ता का एडमिनिस्ट्रेशन फ्यूडल था, डिसेंट्रलाइज था, सामंतों को, छोटे रूलर्स को काफ़ी ज़्यादा अधिकार मिले हुए थे। इनके रेन में वो और बढ़ गया, मोर फ्यूडल और ज़्यादा डिसेंट्रलाइज हुआ, ठीक है। इनकी लीडिंग फ्यूडेटरीज थी, मैंने आपको बताया भास्कर वर्मन कामरूपा के इनके काफ़ी अच्छे मित्र हुआ करते थे, काफ़ी अच्छे संबंध थे कामरूपा डायनेस्टी से। फिर ध्रुव भट्ट वल्लभी के राजा और पूर्णावर्मन मगध के राजा और उदित जालंधर के राजा, इनके साथ इन, ये सब इनके फ्यूडेटरीज थे। इनको अपना सेना सप्लाई करते थे, हॉर्सेस सप्लाई करते थे, एलिफेंट सप्लाई करते थे। और हर्षवर्धन के बारे में बोला जाता है कि इनकी एक बहुत लार्ज आर्मी हुआ करती थी जिसमें इन्होंने सिक्सटी थाउजेंड एलिफेंट्स इन्होंने रखे थे। हालांकि ये बात बहुत सारे हिस्टोरियंस बोलते हैं कि एग्जाजरेटेड है, क्योंकि मौर्य एम्पायर इनसे काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी, लेकिन उनके पास भी तीस हज़ार कैवलरी और नाइन थाउजेंड एलिफेंट थे, तो ये इतने ज़्यादा कहाँ से रख सके। लेकिन हिस्ट्री के किताबों में लिखा हुआ है कि एक लाख हॉर्सेस और सिक्सटी थाउजेंड एलिफेंट्स इनके पास थे, तो इनकी आर्मी काफ़ी बड़ी थी। और पावर जो था वो मिलिट्री कैंप्स में शिफ्ट हो गया था। जब इतनी सारी मिलिट्री रहेगी, इतनी बड़ी मिलिट्री रहेगी, तो पावर मिलिट्री के हाथ में ज़्यादा होगा। और मिलिट्री कैंप्स जो थे उनको स्कंदवरास भी बोला जाता है, ठीक है। Military camps were known as Skandavaras, ठीक है।
अब आते हैं लैंड ग्रांट्स जो थे वो कंटिन्यू हुए। गुप्ता डायनेस्टी में लैंड ग्रांट्स काफ़ी ज़्यादा दिए जाते थे, गुप्ता ने सातवाहना से सीखा था। अब गुप्ता डायनेस्टी के डिक्लाइन के बाद लैंड ग्रांट्स जो कि प्रीस्ट को मिलते थे वो कंटिन्यू होते चले गए और Harsha के टाइम में तो ये ऑफिशियल्स को भी दिए जाने लगे। तो land grants were given to officials. और Harsha के बारे में बोला जाता है कि he was the first ruler, वो ऐसे पहले राजा थे जिन्होंने लैंड ग्रांट्स दिए ऑफिसर्स को थ्रू चार्टर, चार्टर साइन करके, चार्टर देके लैंड ग्रांट्स ये ऑफिशियल को दिए। और जो भी कंसेशन प्रीस्ट को लैंड ग्रांट्स देने पे मिलते थे वही कंसेशन ऑफिशियल्स को भी, ऑफिसर्स को भी लैंड ग्रांट्स देने पे मिले। तो ये बात ध्यान रखिएगा। रेवेन्यू को चार भाग में डिवाइड किया गया था, पहला किंग के लिए, दूसरा स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट या स्कॉलर्स के लिए, तीसरा ऑफिशियल्स के लिए और चौथा रिचुअल्स जो कि प्रीस्ट लोग करते थे उनके लिए। और मिनिस्टर्स और ऑफिसर्स को लैंड ग्रांट्स दिए जाते थे और यही एक कारण है कि हम लोगों को ज़्यादा कॉइन नहीं मिलेंगे इस टाइम के, ज़्यादा कॉइन इशू नहीं की जाती थी, इसलिए ये भी साबित होता है कि लैंड ग्रांट्स ज़्यादा से ज़्यादा दिए जाते थे। लॉ एंड ऑर्डर बहुत ज़्यादा अच्छे से मेंटेन नहीं होता था क्योंकि ह्वेनसांग जो इतने इंपॉर्टेंट चाइनीज़ ट्रैवलर थे उनकी भी सामान चोरी हो जाती है, उनके साथ भी रॉबरी हुई थी, तो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं था। ये ह्वेनसांग अपने अकाउंट में बताते हैं क्योंकि उनका सामान चोरी हो गया था, ठीक है। लेकिन पनिशमेंट जो था लॉ ऑफ द लैंड के हिसाब से जो पनिशमेंट था वो बहुत सीवियर था और जो रॉबरी था, रॉबरी को काफ़ी एक हीनस क्राइम माना जाता था उस समय में, तो पनिशमेंट जो थे बहुत सीवियर थे। लेकिन बाद में जब धीरे-धीरे हर्षवर्धन बुद्धिज्म के संपर्क में आए तो धीरे-धीरे ये पनिशमेंट जो थे वो कम सीवियर होते चले गए, ठीक है। ब्राह्मणास और क्षत्रिय जो थे वो सिंपल लाइफ बिताते थे, लेकिन प्रीस्ट और नोबल क्लास था वो लग्जरियस लाइफ बिताता था। शूद्र जो थे उनको एग्रीकल्चरिस्ट माना जाता था और उनका स्टेटस इंप्रूव हुआ, लेकिन अनटचेबल्स और चांडाल्स उनका कंडीशन और डिटोरिएट होता चला गया। फिर आते हैं फॉरेस्ट गार्ड्स भी हुआ करते थे, फॉरेस्ट गार्ड्स को वनपाला बोला जाता था और chief of all the village, गांव के जो प्रमुख होते थे उनको सर्वपल्लीपति भी बोला जाता था। तो ये सब एग्जाम्स में पूछ ही लेता है, याद रखिएगा। ह्वेनसांग के अनुसार बुद्धिज्म 18 सेक्ट में डिवाइड हो गया और नालंदा जो है एक ग्रेट सेंटर इमर्ज हुआ बुद्धिज्म के स्टडीज़ के लिए, खास करके महायान बुद्धिज्म के लिए, ठीक है। नालंदा एक ह्यूज मोनास्टिक एस्टैब्लिशमेंट हुआ करती थी और ये भी कहा जाता है कि वहाँ पे 10,000 मॉन्क्स पढ़ाई करते थे। हालांकि ये एग्जाजरेटेड है। बाद में एक और ट्रैवलर आए ईजिंग, जो कि 670 में इंडिया आए, बाद में उन्होंने बताया कि यहाँ पे 3000 मॉन्क्स पढ़ते थे। पहले बताया गया कि 10,000, जो कि एग्जाजरेटेड है, ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताया गया है, तो 3000 मॉन्क्स पढ़ते थे और, और इनको 200 गांव के लोग ये मोनेस्ट्री को सपोर्ट करते थे, ठीक है। तो नालंदा एक इंपॉर्टेंट सेंटर था बुद्धिज्म के लिए, काफ़ी सारे मॉन्क्स इसमें बुद्धिज्म का पढ़ाई करते थे।
तो ये थी एडमिनिस्ट्रेशन। इसके बाद मैंने आपको जैसा कि बताया हर्षवर्धन की डेथ का कारण कहीं मेंशन नहीं है, तो हर्षवर्धन का रूल 606 से 647 में उनकी मृत्यु तक चला। हर्षवर्धन एक इंपॉर्टेंट रूलर थे Ancient India में, इनके, इन्होंने काफ़ी एक बड़े एम्पायर पे रूल किया था और इनके डाउनफॉल के बाद फिर से छोटे-छोटे राज्यों का उदय स्टार्ट हुआ। तो जैसे ही आप देखोगे एक बड़े एम्पायर का डिक्लाइन होता है, मौर्य का डिक्लाइन हुआ, सातवाहना और कुषांस का उदय हुआ, सातवाहना और कुषांस का डिक्लाइन हुआ, गुप्ता का उदय हुआ, गुप्ता का डिक्लाइन हुआ, Pushyabhutis of Thanesar या फिर Vardhana Dynasty का उदय हुआ। तो जैसा ही एक बड़ा एम्पायर डिक्लाइन होता है, छोटे-छोटे साम्राज्य का उदय होता है और फिर सेवन सेंचुरी के बाद कन्नौज के लिए लड़ाई स्टार्ट होती है। ठीक है, तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें। वीडियो यहाँ तक देख लिया तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड जय हिंद।